इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Voglitor R 0.5 0.3 tablet is a combination of two medicines used to treat type 2 diabetes mellitus. यह हर बार भोजन के बाद आपके शरीर में ब्लड शुगर के उच्च स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब किसी प्रतिबंधित आहार के साथ अन्य समान दवाएं ब्लड शुगर के असामान्य रूप से उच्च स्तर को नियंत्रित नहीं कर पाती हैं। Voglitor R 0.5 0.3 tablet should be taken just after meals. The dose will be decided by your doctor. अपने डॉक्टर से पूछे बिना इसे लेना बंद न करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके ब्लड शुगर के स्तर बढ़ सकते हैं और आप में किडनी को नुकसान और अंधता जैसी गंभीर जटिलताओं का जोखिम बढ़ सकता है। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो भूली हुई खुराक को दो मील्स यानी कि भोजन के बीच न लें। अगले भोजन तक प्रतीक्षा करें और आमतौर पर इसे भोजन के बाद लें। भूली हुई खुराक की भरपाई के लिए डबल खुराक न लें। यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान की समाप्ति, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। The most common side effects of this medicine include flatulence, diarrhea, stomach pain, hypoglycemia, यानी कि low blood sugar level, and skin rash. हालांकि ये अस्थायी हैं और आमतौर पर अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। अगर ये ठीक नहीं होते हैं या लंबे समय तक बने रहते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। इस दवा का सेवन करते समय अपने ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से निगरानी करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई समस्या है या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है या अगर आप वाटर पिल्स यानी कि डायूरेटिक ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। इसे लेने के दौरान शराब का बहुत अधिक सेवन न करें क्योंकि इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट विकसित होने का जोखिम पैदा हो जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।